नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे इतिहास में पूर्वाग्रह और हम लोग देखेंगे इतिहास में पूर्वाग्रह क्या है, इसका कारण क्या है और विभिन्न इतिहासकारों ने इसके बारे में क्या-क्या कहा है। अब यहाँ से जो प्रश्न पूछे जाते हैं आपके UGC NET JRF के एग्ज़ाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन एमए कर रहे हैं इतिहास से तो उसमें भी आपके सिलेबस में इतिहास लेखन का जो खंड होता है उसमें आपको ये पढ़ना होता है। पूर्वाग्रह, निष्पक्षता, वस्तुनिष्ठता, व्यक्तिनिष्ठता, ये सारी चीज़ें हम पढ़ाएंगे। फिलहाल आज का हमारा टॉपिक है इतिहास में पूर्वाग्रह। तो थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ एक लाइन में कि पूर्वाग्रह का मतलब क्या होता है। देखिए, पूर्वाग्रह का सिंपली से अगर आप देखें तो एक मतलब होता है पक्षपात, यानी निष्पक्ष ना होना। अगर कोई व्यक्ति निष्पक्ष नहीं है तो यानी कि वो पूर्वाग्राही है। तो पूर्वाग्रह का मतलब क्या होता है? पक्षपात करना या किसी एक तरफ झुक जाना। अब चलिए हम लोग इसको डिटेल में पढ़ते हैं। देखिए, इतिहास में पूर्वाग्रह। वर्तमान इतिहास में सर्वत्र पूर्वाग्रह दृष्टि गोचर होता है, जिसका प्रमुख कारण है विषय की अत्यधिक व्याख्या स्वीकार किया जाता है। जिसका प्रमुख कारण क्या है? विषय की अत्यधिक व्याख्या करना। इतिहास पूर्वाग्रह आजकल मुक्त नहीं है, इतिहास में पूर्वाग्रह है ही है, और इसका कारण क्या है? अत्यधिक व्याख्या करना। देखिए, किटसन क्लार्क का मानना है कि विषय के संक्षिप्त होने पर ही उसमें निष्पक्षता विद्यमान रहती है। मान लीजिए कोई विषय है, कोई टॉपिक है, अगर वो संक्षिप्त है तो हम कह सकते हैं उसमें निष्पक्षता है, निष्पक्षपात नहीं है। लेकिन जैसे जैसे इतिहासकार या विद्वान या लेखक उसकी व्याख्या करते जाते हैं वैसे वैसे उसमें पूर्वाग्रह आता जाता है। यानी जितना ज़्यादा व्याख्या होगा उतना ही ज़्यादा उसमें आ, कह सकते हैं पक्षपात आएगा, यानी पूर्वाग्रह आएगा। साधारणतया विश्लेषण की अधिकता के कारण, देखिए क्या लिखा, साधारणतया विश्लेषण की अधिकता के कारण इतिहासकार निष्पक्ष नहीं रह पाता और उसका झुकाव पूर्वाग्रह की ओर होने लगता है। तो आप समझ गए होंगे कि पूर्वाग्रह क्या है। यानी जितना ज़्यादा व्याख्या होगा, जितना ज़्यादा विश्लेष विश्लेषण होगा, उतना ज़्यादा पूर्वाग्रह आता जाएगा। जितना कम व्याख्या होगा उतना कम पूर्वाग्रह होगा। देखिए, जब कोई इतिहासकार साक्ष्यों को महत्व न देकर व्याख्या और विश्लेषण की ओर अधिक ध्यान देने लगता है तो उसके वर्णन में पक्षपात स्पष्ट झलकने लगता है। पक्षपात यानी पूर्वाग्रह। कोई व्यक्ति है, कोई व्यक्ति नहीं, इतिहासकार है, जब वो किसी टॉपिक का संश्लेषण विश्लेषण करता है, पढ़ता है, उसके बारे में शोध करता है, तो क्या करता है कि उसकी तथ्य यानी उसका जो तथ्य है, वास्तविक चीज़ है, उस पर ध्यान न दे करके वो अपने मन से व्याख्या करने लगता है, विश्लेषण करने लगता है। तो हम कह सकते हैं कि अब वो पूर्वाग्राही हो चुका है।
यानी अपने मन से कहने लगता है कि ऐसा हुआ होगा, तो ये ऐसा हुआ होगा, इसका मतलब क्या है? ये पक्षपात है। भाई इतिहास में पूर्वाग्रह का मतलब क्या होता है? अपने मन से कोई चीज़ बता देना, आपने तथ्य पर ध्यान नहीं दिया, अपने मन से कोई चीज़ कह दिया, तो वही चीज़ पूर्वाग्रह है। इस प्रवृत्ति को रोकने के लिए विद्वान और इतिहासकारों की मान्यता है कि लेखक को अपने कार्य में मध्यम मार्ग का अनुसरण करना चाहिए। मध्यम मार्ग मतलब बहुत ज़्यादा अपने मन से मनगढ़ंत कहानी नहीं बनानी चाहिए और तथ्यों पर ध्यान देना चाहिए, तो हम इससे बच सकते हैं पूर्वाग्रह से। देखिए, बटरफील्ड का यह कथन है कि इतिहास में निष्पक्षता संभव नहीं है, ये बटरफील्ड का कहना है। देखिए, ये जो मैंने ब्लू से किया है या ग्रीन से किया है, इसको आप ज़रूर याद रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने ये कथन कहा, बटरफील्ड का यह कथन है कि इतिहास में निष्पक्षता संभव नहीं है और इसकी प्राप्ति का दावा करना सबसे महान गलती है। ये बटरफील्ड का कथन है। ये कहते हैं कि भाई जैसे देखिए, इतिहास में निष्पक्ष निष्पक्ष रहना संभव नहीं है, कहीं ना कहीं इतिहासकार पूर्वाग्राही हो ही जाता है, वो पक्षपात कर ही डालता है। ये बटरफील्ड का कहना है। वास्तव में इतिहास लेखन का प्रथम चरण विषय का चुनाव करना होता है और लेखन की निष्पक्षता का दावा उसी समय खोखला प्रतीत होने लगता है। अब देखिए, जब कोई इतिहासकार कोई लेखन कर, लेखन कार्य करता है, यानी कोई टॉप, किसी टॉपिक पर शोध करता है, अनुसंधान करता है, खोज करता है, तो अपने मन के हिसाब से पहले टॉपिक चुनता है। तो जहाँ पर उसने अपनी रुचि के अनुसार, अपने मन के अनुसार टॉपिक चुना, वहीं से उसकी जो है पूर्वाग्रह की प्रक्रिया शुरू हो जाती है, यानी वहीं से वो पक्षपात करने लगता है, क्योंकि अपने मन के हिसाब से, अपनी रुचि के हिसाब से किया है। तो जब अपनी रुचि के अनुसार कोई चीज़ करेगा तो पक्षपात कहा जाएगा। तो वही चीज़ है यहाँ पर, जब वह अपनी रुचि के अनुसार किसी विषय का चुनाव करता है तो वहीं से जो है कि निष्पक्षता का दावा खोखला प्रतीत होने लगता है, यानी पक्षपात आने लगता है। लेखन का कार्य प्रारंभ कर, करने के लिए वह अपनी रुचि के अनुसार साक्ष्यों का चयन करता है। ऐसी स्थिति में उससे निष्पक्षता की आशा करना आधारहीन प्रतीत होता है। भाई वो अपने अनुसार साक्ष्य खोजता है, सबूत खोजता है, फिर उसी के आधार पर व्याख्या कर देता है। तो इसका मतलब वो निष्पक्ष नहीं है, क्योंकि वास्तविक चीज़, वास्तविक तथ्य वो नहीं खोज रहा है, वो जिसमें उसकी रुचि है उस चीज़ को खोज रहा है। अब देखिए, ये थोड़ा सा आपको हो सकता है छोटा लग रहा हो लाइन, ये जो वर्ड हैं, शब्द हैं छोटे छोटे, मैं अगली बार मैं कोशिश करूँगा इसको थोड़ा सा बड़ा लिखने की कोशिश करूँगा।
अभी आप इस वीडियो में ऐसे देख लीजिए, देखिए ई एच कार, ये भी एक इतिहासकार हैं, ये क्या कहते हैं, इनकी मान्यता है कि जिस प्रकार व्यक्ति बाजार में जाकर अपनी रुचि के अनुसार वस्तुओं का क्रय करता है, उसी प्रकार लेखक ऐतिहासिक तथ्यों को अपनी रुचि के अनुसार संकलित करता है। तत्पश्चात अपनी क्रय अथवा संकलित की हुई वस्तु को वस्तु को इच्छानुसार पकाकर वह उसे पाठकों के समक्ष प्रस्तुत करता है, जिसमें उसकी जिसमें उसकी व्यक्तिगत रुचि स्पष्ट दिखाई पड़ने लगती है और यहीं से पूर्वाग्रह का बीजारोपण होता है। ये ई एच कार महोदय कहते हैं, जैसे कोई व्यक्ति बाजार जाता है तो अपने मनपसंद की सब्जी खरीदता है और फिर उसको अपने इच्छा अनुसार बनाता है, फिर परोस देता है। तो ऐसे इतिहासकार होते हैं कि अपने रुचि के अनुसार अपने मनपसंद तथ्य को खोजते हैं और फिर उसी की व्याख्या करके अपने अनुसार व्याख्या करते हैं, फिर पाठकों के समक्ष प्रस्तुत कर देते हैं। यानी अपने अनुसार व्याख्या कर देते हैं। तथ्य में जो चीज़ है उसकी व्याख्या नहीं करते हैं अपने अनुसार। भाई तथ्य जो है उसको वैसे ही व्याख्या करो तब तो ठीक है, लेकिन जब अपने अनुसार व्याख्या कर देते हैं तो वहीं आप कह सकते हैं कि पूर्वाग्रह का बीजारोपण हो जाता है। फिर है डेविड थॉम्सन जैसे विद्वानों की मान्यता है कि इतिहासकार के लिए पूर्वाग्रह की भावना अपरिहार्य और अवश्यंभावी है, परंतु इतिहासकार को इससे बचाव के लिए अपनी सुरक्षा की इस प्रकार व्यवस्था करनी चाहिए जैसे कोई निरंकुश शासक अपनी सुरक्षा हेतु अपने विरोधी लोगों का प्रतिरोध करता है। ये कहते हैं कि भाई देखिए, इतिहास जो है उसमें पूर्वाग्रह तो अपरिहार्य यानी अनिवार्य है, अवश्यंभावी मतलब जो अवश्य होता है, इसे हम रोक नहीं सकते। कहीं ना कहीं इतिहास में पूर्वाग्रह होता ही होता है। फिर भी ये कहते हैं कि हमको उससे बचने का प्रयास करना चाहिए, ये डेविड थॉम्सन कहते हैं। अब देखिए ये झारखंड चौबे हैं, इन्होंने कहा है यथार्थता के, यथार्थता का मतलब सही चीज़, सटीक चीज़, जो है वही। यथार्थ का मतलब सत्य, जो जैसा है उसको वैसा ही रखो। तो ये कहते हैं यथार्थता के संग्रह में, यथार्थता यानी तथ्य, यथार्थता के संग्रह में पूर्वाग्रह इतिहासकार के लिए प्रेरक शक्ति होता है। उनके अनुसार आधुनिक युग में पूर्वाग्रह का आधार राष्ट्र प्रेम और राष्ट्रीयता की भावना है। यानी लोग राष्ट्र प्रेम में आकर के राष्ट्रीयता की भावना आ जाती है उनके अंदर और फिर वो पूर्वाग्रह कर बैठते हैं। यानी कि कोई मान लीजिए कोई हमारे देश का इतिहास का इतिहासकार है भारत का, तो जब वो भारत के किसी राजा का वर्णन करेगा तो कहीं ना कहीं ये दिखाने का प्रयास करेगा कि ये अच्छे हैं, ये वीर हैं, साहसी हैं, पराक्रमी हैं। तो यही चीज़ है पूर्वाग्रह। अपने राजा को आप अच्छा दिखा रहे हैं। अभी मैं आगे आपको बताऊंगा कि इसके कारण क्या है, तो वहाँ पर आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि इतिहासकार कैसे इसका प्रयोग करते हैं। देखिए, वास्तव में निष्पक्षता के पर्दे के पीछे तथ्यों को महत्वहीन और भावहीन बनाकर प्रस्तुत करना इतिहास का कर्तव्य नहीं होना चाहिए। भाई निष्पक्ष, देखिए निष्पक्ष होना चाहिए, ये देखिए, लेकिन आप निष्पक्षता के पर्दे के पीछे आप एकदम चले जाएँ और जो है कि तथ्यों को एकदम महत्वहीन दें, महत्वहीन बना दें, उसको भावहीन बना दें, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। ठीक है, पूर्वाग्रह होता है, इतिहास का इतिहासकार पूर्वाग्रह कहीं ना कहीं कर ही देता है, पक्षपात कर ही देता है, लेकिन फिर भी ऐसा ना करे कि एकदम तथ्य उसमें, तथ्यों पर भरोसा ही ना करे, एकदम तथ्य को महत्वहीन कह, कह दे और भावहीन बना दे, ऐसा भी नहीं करना चाहिए। पूर्वाग्रह इतिहासकार के लिए शक्तिदायक होने के साथ साथ उसके लेखन में सहायक भी होते हैं और बौद्धिक प्रयासयुक्त विषय निष्ठता का इतिहास में पाया जाना आवश्यक है। बटरफील्ड का मत है कि राष्ट्रीयता की भावना के कारण ही अंग्रेजी इतिहासकारों द्वारा किया गया अमेंडा का वर्णन समी समीचीन है, जबकि स्पेन के इतिहासकारों ने सर फ्रांसिस ड्रेक के नाम का कोई वर्णन नहीं किया, यानी कि सर सर फ्रांसिस ड्रेक के नाम का वर्णन नहीं किया और अमेंडा का वर्णन कर दिया। इसका मतलब क्या है? यहाँ भी पक्षपात हुआ। भाई दोनों का वर्णन करना चाहिए बराबर, दोनों को दिखाना चाहिए। इसी प्रकार जर्मन इतिहास लेखकों ने द्वितीय विश्व युद्ध के वृहद वर्णन में ब्रिटेन के संदर्भ में कोई संकेत नहीं दिया है। ठीक इसी प्रकार इंग्लैंड और अमेरिका के इतिहासविदों ने अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित विवरण को प्रस्तुत करने में अपनी अपनी रुचि और अपने दृष्टिकोण को अधिक महत्व दिया है। यही कारण है कि इस संदर्भ में उनके निष्कर्ष एक दूसरे से भिन्न हैं। इसी प्रकार अंग्रेज और भारतीय इतिहासकारों का दृष्टिकोण भी अठारह सौ सत्तावन के संबंध में परस्पर विरोधी है। जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ले लें अपने देश में, सीधा सीधा ये सब छोड़िए, स्पेन अमेरिका छोड़िए, ये तो उदाहरण दिया है, उदाहरण मैं आपको समझाता हूँ। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ले लीजिए। अब देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जो वी डी सावरकर है वो कहते हैं प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है, यानी वो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहते हैं। अंग्रेज कहते हैं कि ये सैनिक विद्रोह है, कोई कहता है ये विद्रोह है, कोई कहता है क्रांति है, कोई कहता है ये षड्यंत्र है हिंदू मुसलमानों का। मतलब ये जो क्रांति हुई इसके स्वरूप को लेकर भी मतभेद है। हम जो भारतीय हैं, भारतीय इतिहासकार, वो कहना चाहते हैं कि ये एक राष्ट्रीय संघर्ष स्वतंत्रता संग्राम है, जबकि जो ब्रिटिश हैं वो कहते हैं ये सैनिक विद्रोह था जो कुछ स्वार्थी सैनिकों ने किया था। तो यानी ब्रिटिश इतिहासकारों और भारतीय इतिहासकारों में भिन्न भिन्न मत हैं। तो इसी को कहते हैं पक्षपात, यानी पूर्वाग्रह। अब वो ब्रिटिश अपने फ़ायदे के लिए वैसा कह रहे हैं, तुच्छ कह रहे हैं कि ये कोई बहुत बड़ा आंदोलन नहीं था, कोई बहुत बड़ा संघर्ष नहीं था, छोटा सा सैनिक विद्रोह था जिस जिसको दबा दिया गया। भारतीय कहते हैं नहीं, ये बहुत बड़ा जन आंदोलन था। तो इसे ही हम लोग कहते हैं पूर्वाग्रह।
अब हम लोग देखते हैं इतिहास में पूर्वाग्रह के कारण क्या है, क्यों होता है पूर्वाग्रह। देखिए, सबसे पहले इतिहास का, इतिहासकार का सामाजिक प्राणी होना। जो इतिहासकार होता है, जो इतिहास लिखता है, वो कहीं ना कहीं समाज से ही आता है, सामाजिक प्राणी होता है। तो भाई समाज से आता है तो समाज में कहीं ना कहीं वो पूर्वाग्रह कर ही बैठता है। अब मान लीजिए कोई भारत का इतिहासकार है और भारत के किसी राजा के बारे में लिखना है, रानी के बारे में लिखना है, तो कोशिश करेगा कि उनके अच्छे गुणों को ज़्यादा दिखाए, बुरे गुणों को कम दिखाए। तो वही चीज़ है, इतिहास समाज का दर्पण है और इतिहासकार एक सामाजिक प्राणी है। ऐसी स्थिति में वह अपने सामाजिक वातावरण के अनुरूप ही अपने विचार लिपिबद्ध करता है। इसलिए जीपी गूच ने लिखा है, हांड मांस वाले लेखक का व्यक्तित्व उसके द्वारा लिखित पृष्ठों में अभिव्यक्त होता है। सामाजिक वातावरण में रहने का कारण, रहने के कारण निष्पक्षता के अनेकानेक प्रयासों के बाद भी वर्णन में पूर्वाग्रह और पक्षपात स्पष्ट रूप से झलकता है। मतलब चूँकि इतिहासकार सामाजिक प्राणी है, समाज में रहने वाला है, तो बहुत चाहकर भी निष्पक्षता, बहुत चाहता है कि निष्पक्ष रहे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं वो पक्षपात कर ही देता है। अब मान लीजिए कोई, मान लीजिए मैं किसी धर्म या जाति को की बुराई नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको एक सीधा सा एग्जाम्पल देता हूँ। मान लीजिए कोई हिंदू इतिहासकार है और उसको दो शासकों के बारे में लिखना है, एक शासक है हिंदू, एक शासक मुस्लिम। अब दो शासकों के बारे में लिखना है तो कोशिश करेगा कि हिंदू शासक के बारे में थोड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें लिखें, क्योंकि वो हिंदू है। धर्म यहाँ पे क्या, पक्षपात का कारण क्या है? धर्म। पूर्वाग्रह का कारण क्या होगा? धार्मिक कारण है। धर्म के आधार पर भी इतिहासकार भेदभाव कर देते हैं। अपने धर्म के विद्वानों या राजाओं के बारे में अच्छी अच्छी चीज़ें लिखेंगे और विपरीत वाले में थोड़ा उल्टा लिख देंगे। तो वही सारी चीज़ें हैं। ये देखिए यहाँ पे आ भी गया धार्मिक दृष्टिकोण। देखिए इतिहास का धर्म संबंधी दृष्टिकोण भी उसकी निष्पक्षता में बाधा उत्पन्न करता है। धार्मिक मताना, मतांतर के कारण ही हिंदू मुस्लिम तथा अरब यहूदी इतिहासकारों के वर्णन में कभी एकता नहीं पाई गई। मतलब किसी शासक के बारे में, मान लीजिए बाबर के शासक के बारे में, बाबर जो है उसके बारे में कोई मुस्लिम इतिहासकार है वो कुछ और वर्णन करता है, हिंदू इतिहासकार है कुछ और कहता है, यानी एकता नहीं है। विभिन्न धर्मों में, विभिन्न धर्मों को मानने वाले सभी इतिहासकार में परस्पर द्वेष भाव होता है, अतः उनके वर्णन में पक्षपात और पूर्वाग्रह का होना स्वाभाविक है। तो ये धार्मिक दृष्टिकोण होगा। फिर है तीसरा है विषय चयन की प्रक्रिया।
ऑक्सॉट का मत है, ये इतिहासकार हैं ऑक्सॉट, इनका मत है कि इतिहास लेखन इतिहासकार के पूर्वाग्रह विचारों का फल होता है। चूँकि ऐतिहासिक तथ्यों का स्वरूप चयनात्मक है, इतिहासकार अपनी रुचि के अनुसार विषय एवं साक्ष्यों का चयन करता है। देखिए, इतिहासकार जो होता है वो अपनी रुचि के अनुसार विषय एवं साक्ष्यों का चयन करता है, फिर भी पूर्वाग्रही, फिर भी पूर्वाग्रहों के परिणाम स्वरूप एक ही घटना को भिन्न भिन्न इतिहासकार अपने अपने ढंग से वर्णित करते हैं। मैंने अभी आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का उदाहरण दिया कि उसको कोई क्रांति कहता है, कोई विद्रोह कहता है, कोई सैनिक विद्रोह कहता है, कोई स्वतंत्रता संग्राम कहता है। तो यानी एक ही घटना है, लेकिन इतिहासकार पूर्वाग्रह के परिणाम स्वरूप उसको अपने अपने ढंग से वर्णित करते हैं। अब देखिए, ये देखिए, औरंगजेब की नीति के संबंध में यदुनाथ सरकार और फारूकी का वर्णन परस्पर विरोधी है। इसी प्रकार यूरोप में रोमन कैथोलिक तथा प्रोटेस्टेंट इतिहासकारों ने तत्कालीन ऐतिहासिक घटनाओं का पृथक पृथक वर्णन प्रस्तुत किया है और उनकी व्याख्या भी की है। तो ये आप समझ सकते हैं कि विषय चयन की प्रक्रिया में भी कहीं ना कहीं पूर्वाग्रह आ ही जाता है। अपनी रुचि और अपने मनपसंद के अनुसार विषय और साक्ष्यों का चयन करते हैं इतिहासकार, तो वहीं से पूर्वाग्रह की शुरुआत हो जाती है। चौथा कारण है इतिहासकार का व्यक्तिगत दृष्टिकोण। एच कार का एच कार यह मानता है कि तथ्य स्वयं नहीं बोलते, अपितु इतिहासकार उन्हें बुलवाता है, जो इतिहासकार की इच्छा की प्रधानता को सिद्ध करते हैं। मतलब तथ्य स्वयं नहीं बोलते, यानी तथ्यों को इतिहासकार क्या करते हैं, तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत कर देते हैं, यानी तथ्यों से बुलवाते हैं। सच तो यह है कि इतिहासकार का पूर्वाग्रह पूर्ण व्यवहार इससे भी सिद्ध होता है कि वह अपनी व्यक्तिगत धारणा को अधिक महत्व प्रदान करता है। सही बात है। अतः व्याख्या के द्वेषपूर्ण पक्षपातपूर्ण होने में संदेह नहीं है। स्कॉट ने भी लिखा है कि इतिहास तथ्य प्रधान न होकर व्याख्या प्रधान होता है। इतिहास तथ्य प्रधान न होकर व्याख्या प्रधान होता है। अब देखिए, ये जो पीडीएफ है ये मैं आपको दे दूंगा, टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिएगा, मैं टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, ज्वाइन कीजिए, फिर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। मैं इसको पीडीएफ रूप में दे दूंगा। पांचवा कारण है विभिन्न राजनीतिक विचारधाराएं। मानव समाज में निवास, देखिए मानव समाज में निवास करता है, यानी मनुष्य जो है वो समाज में निवास करता है जहाँ विभिन्न राजनीतिक दलों की विचारधारा के लोग रहते हैं, विभिन्न राजनीतिक विचारधारा के लोग रहते हैं, जैसे साम्यवादी, प्रजातंत्रवादी, राजतंत्रवादी, मार्क्सवादी, पूंजीवादी, कई विचारधाराओं के लोग रहते हैं समाज में। इतिहासकार घटनाओं की व्याख्या विभिन्न राजनीतिक दलों की विचारधारा के अनुकूल करता है तथा तथ्यों का अपने दृष्टिकोण से चुनाव करता है। तो आप जानते हैं भाई, देश में जैसी सरकार रहेगी इतिहासकार कहीं ना कहीं उसी की बोली बोलेगा।
इतिहासकार गिब्बन ने रोमन साम्राज्य के पतन में नैतिक कारणों को अत्यधिक महत्व दिया है। अब देखिए, यहाँ देखिए एक उदाहरण फिर दिया है। गिब्बन जो है ये रोमन साम्राज्य के पतन में नैतिक कारणों को महत्व देता है। इसी प्रकार कार्ल मार्क्स क्या कहता है? ये कहता है कि आर्थिक कारण जिम्मेदार थे रोमन साम्राज्य के पतन के लिए। अब वो नैतिक कारण कहता है या आर्थिक कारण, अपने अपने ढंग से, अपने अपने रुचि के अनुसार। तो ये क्या है? पूर्वाग्रह है। सही चीज़ क्या है किसी को नहीं पता है, लेकिन सब अपने अपने रुचि के अनुसार अपने अपने विश्लेषण करते हैं। परस्पर विरोधी दृष्टिकोण के कारण ही इतिहास में पूर्वाग्रह का होना आवश्यक है, निष्पक्षता का होना संभव नहीं है। रांके ने भी अपने ग्रंथ में इनका समर्थन किया है। एक और इसका देख लेते हैं हम लोग कारण, ऐतिहासिक घटनाओं की भूमिका। ऐतिहासिक घटनाएँ भी कहीं ना कहीं पूर्वाग्रह का कारण बनती है। कैसे? देखिए, कुछ ऐतिहासिक घटनाओं के कारण इतिहासकार का दृष्टिकोण पूर्वाग्रहमय हो जाता है। जैसे अधिकतर फ्रांसीसी इतिहासकारों की मान्यता है कि आधुनिक युग का प्रारंभ सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति के फलस्वरूप हुआ था। मतलब अब फ्रा देखिए, फ्रांसीसी इतिहासकार हैं फ्रांस के, तो वो मानते हैं कि जो आधुनिक युग का प्रारंभ होता है वो सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति के फलस्वरूप हुआ है। इतिहास के अंतर्गत हम एक नहीं अनेक घटनाओं का वर्णन पाते हैं जिनमें इतिहासकारों ने अपने परस्पर विरोधी दृष्टिकोण को प्रदर्शित किया है। फ्रांसीसी क्रांति के साथ साथ रोमन साम्राज्य का पतन, धर्म सुधार आंदोलन और औद्योगिक क्रांति के संदर्भ में भी इतिहासकारों का दृष्टिकोण परस्पर विरोधी है। एक प्रसिद्ध विद्वान ने लिखा है कि उपरोक्त ऐतिहासिक घटनाओं के कारण इतिहासकारों के मध्य मतैक्य की कमी दिखाई देती है, यानी एक मत नहीं है, मतैक्य की कमी है, जो इतिहासकार में पूर्वाग्रह की भावना को बढ़ाने में सहायक होते हैं। अंत में इस संदर्भ में यह कहा जा सकता है कि उपरोक्त परिस्थितियों में निष्पक्षता का बीजारोपण अत्यंत दुष्कर प्रतीत होता है। निष्पक्ष रहना थोड़ा सा कठिन है। बटरफील्ड का मानना है पूर्ण रूप से उचित है, बटरफील्ड का मानना पूर्ण रूप से उचित है कि इतिहास में निष्पक्षता असंभव है और इसकी प्राप्ति का दावा पूरी तरह खोखला और भ्रांतिमूलक है। यानी बटरफील्ड कहते हैं कि भाई देखिए, इतिहास में निष्पक्ष रहना संभव नहीं है, पक्षपात कर ही डालता है इतिहासकार, कितना भी बचे। जी आर एल्टन ने भी लिखा है कि व्याख्या रूपी माचिस की तीली द्वारा प्रज्वलित किए जाने पर तथ्य स्वयं प्रकाशवान हो जाते हैं। वाल्स ने भी लिखा है, क्या कहा है वाल्स ने? अतीत की व्याख्या एक विशेष दृष्टिकोण से की जानी चाहिए, अतः इतिहास लेखन को द्वेष रहित एवं निष्पक्ष होने की बात कहना एक महान भूल है। इतिहास में इतिहासकार का व्यक्तित्व स्वयं प्रदर्शित हो ही जाता है। तो ये देखिए, मैंने आपको बता दिया पूर्वाग्रह क्या है, आप समझ गए होंगे पूर्वाग्रह के कारण क्या है, कैसे इतिहासकार पूर्वाग्रह कर देता है, कैसे पक्षपात कर लेता है।
मैंने आपको बता दिया। अब आगे मैं आपको इसी से संबंधित एक टॉपिक बताऊंगा अगली वीडियो में, निष्पक्षता। ये तो मैंने आपको बताया पूर्वाग्रह यानी पक्षपात, अब इसका उल्टा मैं बताऊंगा निष्पक्षता क्यों ज़रूरी है, वो मैं आपको बताऊंगा अगले वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और यहाँ पर जितने मैंने विद्वानों के या इतिहासकारों के कथन बताए हैं, जैसे ये बटरफील्ड का है, वाल्स का है, G R Elton, E H Carr, इन सब के कथन को आप ज़रूर याद रखिए, क्योंकि एग्ज़ाम्स में चाहे आपका UGC NET का एग्ज़ाम हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, तो वो कथन दे देगा, पूछेगा ये किसका मत है, ये किसका कथन है, तो इसको आप ज़रूर ध्यान में रखिए और वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें।